कि अगर आप भी ब्लोगिंग करते हैं और आपके बजट में गोप्रो नहीं है सो गैस मैं आपके लिए सबसे बेस्ट कैमरा लेका है हूं जो कि इस वक्त मार्केट में अभी लेवल है और जो गोप्रो को बहुत अच्छी से टक्कर देता है तो गैस पेश आपके जामने पूल स्क्रीन के साथ आता है और 128GB इसमें एक्सपेंडेबल तक मेमरी रहती है अगर आप मेमरी काड डालते हैं तो और गैस बारा मेंगा पिक्सल का यह कैमरा है गोप्रो जितना है तो गैस अगर इसकी मैं क्लेरिट की बात करूं तो यह गोप्रो एट के बराबर का है बि सबसे बेश देर है व हैृष की यसे डीव के आप इस देख सकते हैं दो स्क्रिन से दोनों स्क्रेंसरय आप देख सकते हो जस्इस या बlogging करते हो तो आपके आपके डीव डेर खरती यह अधर तो गैस मैं इस वीडियो में आपको पूरे टेस्ट करके दिखाऊंगा फूल हटी से लेके 2K, 4K, स्लो मोशन, टाइम लैप्स फिर वाडर प्रूफ, वाडर प्रूफिंग टेस्ट भी मैं आपको दिखाऊंगा बहुत अच्छे से वीडियो में बने रही है और enjoy करें वीडियो, so guys अगर आपने ये camera करें तो आप Amazon या Flipkart से करीज सकते हैं, आपको 19,000 से 20,000 के around तक अभी मिल जाएगा, जबकि आपको अगर ग्रोप प्रो लेना होगा तो आपको कम से कम 20-30,000 रुपे देने पड़ते हैं, so guys अगर उसके ये सबसे बेस्ट है कि मैं इसे बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ, और मैं फाइनली आज इसका रिव्यू दे रहा हूँ, so guys वीडियो में बने रही है और वीडियो लाइक कर दीजीगे और शेयर कर दीजीगे, so guys अब मैं वीडियो प्ले करने जा रहा हूँ, 1080 पिक्सल कर रहा हूँ, ताकि आपको अच्छे से क्लेरिटी का पता चलता है, और आप वीडियो इंजॉय भी कर बाएं, so guys चलो देखते हैं, वीडियो के सीवन बन रही है, so guys अभी जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, वो है 1080 पिक्सल 60fps पे, जो की रॉक स्टड़ी ओन है, और आ कैसी स्टैबलेजेशन मिलेगी, जैसे आपको, सब में एक ही जैसी स्टैबलेजेशन है इसकी, और guys अभी आप देख सकते हैं, नॉर्मली वॉक करने पे भी काफी अच्छा है, और 1080 पिक्सल आप देख के बताना कि इसकी कैसी है, किस तरह का इसमें व्यू आ रहा है, और ज आपको ने लिए रखा है, जब वो होगा तो और ज्यादा ब्रोड हो जाएगा, जो कि इसमें ज्यादा इंगल दिखाएगा, फिर अब आपने वीडियो देखी, 1080 पिक्सल आट 60 fps पे और अब मैं वीडियो प्ले करने जा रहा हूं, 2K एट 60 fps पे, तो आप बताए, वीडियो की किलरेटी कैसी है, कलर साचुरेशन कैसे है तो यह जो वीडियो बना रहा हूं है, यह बना रहा हूं है, 2.6K एट 60 fps पे, और इस वक्त मैं नॉर्मल वाकिंग कर रहा हूं, और मैं अभी जा रहा हूं, मंदिर की और, यहां पे मंदिर है, और अभी आप ब्लू स्काय देख सकते हैं, कि इसके अंदर किस तरह का गोप्रो के कमपरिशन में किस तरह का वीडियो शूट होती है, तो गैस अभी आप ओन करके ही रखोगे, और मैंने भी वही किया है, और आप इस वक्त देख रहे हैं, यहां पे हवा भी चल रही है, तो आपको इसकी noise reduction, जो noise को कम कर देती है, वो भी मैंने on कि होगा है, तो गैस अभी आप वो भी देख सकते हैं, कि किस तरह से यह उसके लिए पर देख चलता दाएगा कि यह किस तरह की video shoot कर रहा है, और किस तरह की audio shoot कर रहा है, record कर रहा है, मैं आपको यहां से नीचे का view दिखाना चाहूंगा, कि यह किस एंगल पर video shoot करता है, जो गैस अभी आप देख सकते हैं, यहां पर नीचे खाई है, और यह सामने ब्यास रिवर किस तरह की है, कैस अभी मैं हलका हलका जम्प मार के उपर जाओंगा, तो आप देखी इसकी stabilization किस तरह की है, कैस अभी मैं उपर पहुंच चुका हूं, और मैं आपको यहां पर भी धूप की तरह फेस करके, नॉर्मली video shoot कर रहा है, कि आपको इसी से ज़ादा जज्मेंट र रहेगी कि video किस type में shoot हो रही है, तो guys देखिए मैंने भी normal चोटा सा tripod है मेरे पास, बिल्कुल hand वाला, तो मैंने selfish stick type जो tripod रहते हैं, वो use नहीं किया है, उसके साथ मैं आपको बाद में video बना के दिखाऊंगा, और अभी आप देख सकते हैं, मेरे surrounding में, जो area है, हराफ हरा है काफी, तो किस तरह की video shoot हो रही है, और इसकी जो setting है camera की, हो मैंने auto पे रखिया है, automatically adjust कर रहा है, कि मेरे face पे कब light जादा पढ़नी चाहिए, कब कम पढ़नी चाहिए, आप नीचे देखते हैं, हापे खाई भी है, और ये 2.7K at 60fps पे चल रही है, So guys, अभी मैं video play करूँगा, 4K at 60fps पे, तो आप video quality बताएं, किस तरह से बन रही है, और बाकी की comparison में कैसी है यह, So guys, इस वक्त video record हो रही है, 4K 30fps पे, और ये कैमरा है, DZI Osmo Action, So guys, इस वक्त आप देख रहे हैं, मेरे face पे sunlight पढ़ रही है, और मैंने red shirt पैनी हुए, आप देख सकते हैं, और मेरे surrounding में जो environment है, आप उसकी color, saturation, अच्छी तरह देख सकते हैं, मेरे पीछे इस वक्त है, लीच जारा जो है, जो color and clarity जो है, इसकी वो आप चेक कर सकते हैं, So guys, अभी जो आप वीडियो देखेंगे, वो है slow motion at 8X पे, means 8 गुना 240fps पे, ये slow motion बनाया है, 1080px पे, DJI Osmo Action में, दो slow motion बनाया है, 720px में, और 1080px में, So guys, ये है 1080px at 240fps पे, जो आप दो, स्योंगे, ये हैं, वीडियो बनाया है, जो क्या बनाया है? कि अभी जो आप वीडियो देखेंगे वो है HDR mode TGI Osmo Action में HDR mode है जो की 4K तक वीडियो record करता है और HDR mode में यह कमी है कि इसके अंदर stabilization on नहीं होती है जो rock study mode है वो on नहीं होता है आपको नॉर्मल फ्रेम पर यह चलाना पड़ेगा आपको अपने हाथ से इसको stabilize करना पड़ेगा लेकिन मेरे असाप से जैसे HDR recording recording करनी हो तो आप इसको एक जगा पर रखके आप इससे record कर सकते कि यह बहुत अची video record करता है और बाकी इसमें सब ठीक है लेकिन इसमें स्टेबलाजेशन होनी चुगी थी मेरे साप से चलो आप वीडियो देखके बताएं कैसी है अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं यह हो रही है HDR मोड में उन जैसे कि आप जानते हैं कि ओसमा एक्शन में HDR मोड है और इसके अंदर स्टेबलाजेशन नहीं होती है HDR मोड में अभी मैं नॉर्मल बिना विडाउट स्टेबलाजेशन में वीडियो शूट कर रहा हूं तो आप देखके बताना है कि इसकी स्टेबलाजेशन के बिना वीडियो कैसी बन रही है वैसे वीडियो काफी शेक कोईगी क्योंकि इसमें स्टेबलाजेशन रॉक स्टेडी मोड नहीं है और अभी जैसे मैं नॉर्मल चलने वाला हूं सो अभी आप देख सकते हैं कि इसकी स्टेबलाजेशन कैसी है विडाउट स्टेबलाजेशन में ये वीडियो कैसे शूट कर रहा है और इसकी जो HDR मोड है वो नॉर्मल से कितना बैटर है आप देख के बताना है अभी जाब वीडियो देखेंगे वो है टाइम-लैप्स अभी मैं जो वीडियो प्ले करूंगा वो है वाटरपूफिंग टेस्ट इसका इसको मैंने पानी के अंदर डाइफ किया है टू मेटर तक तो आप देखके बताएं पानी के अंदर की वीडियो कैसी बन रही है अभी मैं टेस्ट करने वाला हूँ दीजियो यसमो का वाटरपूफ टेस्ट अभी मैंने कोई इसके अंदर वाटरपूफ केस नहीं लगाया तो अब मैं इसे अंदर डाइब करने वाला हूँ मैं अपने इसके अंदर की पिरी जिता कीशा है यह से अब का देखके हैं आपे आंप इसके पानी हो हूँ किस तरह से नजर आरहा हैं अदर हूर ये मेरे भाई हैं अब ये अंदर कुछातों केमरा आप देखते हैं यहां पर है करीब आठ नो फुट और तमसे कम में एक बेड़ मीट इंगर जो पर हुआ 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 है कर देखते है है चेद्ओ के 2K60fps में उक बना हुआ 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 है आख चलिए वा सरarla के जलते हैं हुआ है यह संधो मेंज ढूंड़ा एक आढ़ आप देखते हैं यह बना आपना रहों है नुस्ट ब smiles में प्दक हुआ हुआ है अब आगे आगे सब्सक्राइब जो वीडियो की एडिया वह मेरे को बहुत इच्छी लगिया इस कैमरे में जो स्टैबलाइजेशन है रॉक स्टाडी मोड जो यह ऑसम एक्शन वाले प्रवाइड करते हैं बहुत ही जबरदस्त है आपने पूरी वीडियो में देखा होगा कि इतना अच्छे से स्टेइलाइज करता है वीडियो को रणिंग करते टैम जंप करते टैम कैमरा नहीं हिलता है बिल्कुल शेक नहीं होता है और बहुत इच्छी से रिकॉर्डिंग होती है मेरे साथ से तो बेस्ट केमरा है अगर आपको लेना है तो आपी अमेजान फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू और प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा और टेक क्यर